विश्व विक्रमी बनी प्रतिमा संकल्प वुआ है सिध्ध दिव्य भव्य की रचना गाए एकता की महिमा आमंत्रित करते हैं माननिय प्रधान मंत्री जी को सर्दार वल्लब भाई पटेल की इस विश्व विक्रमी स्मारकिय प्रतिमा के विधिवत राश्टारपण के लिए इस राश्टारपण में पूरे भारत के विविद प्रांतों की मिट्टी और मा नर्मदा का पवित्र जल दोनों इन कलशों में डाला जाएगा कलश महारतिय संस्कृति का प्रतीक है और प्रतीक शुब अवसर के प्रारंभ में इसका पूजन होता है आज कलश पूजन से वरुण देव का पूजन कर सभी नदियों के जल खेत खलिहान की मिट्टी और क्रिशी प्रवृत्ती का पूजन करते हैं वंदन करते हैं सरदार वल्लब भाई पटेल को याद कर उन्हें नमन करते हैं वंदन करते हैं आमंत्रत करते हैं मानन ये प्रधान मंत्री जी को कि आप ये लिवर खीच कर सरदार की प्रतिमा का अनावरन करें लोकारपड करें सेकड़ों रियासतों में बटे भारत को अखंड भारत बनाने वाले लोह पुरुष सरदार वल्लब भाई पडेल की एक अभुत पूर्व प्रतिमा की परिकल्पना एक बहुत बड़ी सोच है जो आदरनिय श्री नरेंद्र मोदी जी के मन में थी आदरनिय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने सन 2013 में गुजरात के मुख्य मंद्री रहते हुए भारत के किसानों का आवहान किया कि वो पूराने खेद, आउजार और अपने ख्षेत्र की मिट्टी को एकत्रित कर सरदार पटेल की प्रतिमा बनाने में अपना लोहे और मिट्टी को एकत्र किया गया, पूरे भारत के किसानों गवारा भेजे गए इस लोहे और मिट्टी को महता नर्मदा के जल्व और बूद के साथ अरपन करके एक विशाल काय प्रतिमा का निर्मान किया गया, ये विश्व की सबसे उची 182 मीटर की प्रतिमा है, य और एक शब धनजली है सरदार वल्लब भाई पटेल के, जो आज की नौजवान प्योडी को प्रेडित करती रहेगी, एकता के शिल्पी सरदार वल्लब भाई पटेल को कृतक यराष्ट अरपन का रहा है, एकता का शिल्प, आओ, वादा करें हम अपने सरदार से, कि अपने इस वर्चुल अनावरन के बाद अब आप के सामदे सरदार वल्लब भाई पटेल की वो विश्व विक्रमी प्रतिमा, आप देख सकते हैं, आईए अपने स्थान पर सम्मान में खड़े होकर, जोरदार तालियों से इस घटना का स्वागत करें, इस ख्षण के साक्षी होने का गौरव लें और स्वागत करें, कुछी देर में हमारे विमान यहां से फ्लाइ पास्ट करेंगे, बार्डोली के सरदार को कवी हरिवन श्राय बच्चन जी ने अपनी कविता पटेल के प्रती में कुछ इस प्रकार साराहा था, यही प्रसिद्ध लोह का पुरुष प्रबल, यही प्रसिद्ध शक्ति की शीला अटल, हिलाई से सका कभी नर शत्रुदल, सरदार पर स्वादेश को गुमान है, सुबुद्ध उच्च श्रिंक पर की ये जगा रदय गंभीर है, समुद्र तरहा कदम चुए हुए जमीन पर सरदार देश का निगाहबान है, और अब महारतिय वायुसेना के भारत में ही हेल द्वारा उत्पादित तीन किरन मार्क टू एरक्राफ्ट आस्मान को महारतिय तिरंगे के रंगों से इस एतिहासिक स्मारक ये प्रतिमा को स्टेच्यो आफ यूनिटी को सलामी देंगे, गोरखपुर एरफोर्स स्टेशन की प्रतिष्ठित एर डिफेंस फ्लाइट स्क्वाडरन के पाइलट्स, पवित्रता का शांती का सफेद रंग आस्मान में बिखेरेंगे, कमांडिंग आफिसर विंग कमांडर नव्जोध सिंग पन्नू, देश भक्ति का केसरी रंग हवा में बिखेरेंगे, विंग कमांडर पी कश्यप और समर्द्धी का हरा रंग आस्मान में बिखेरेंगे, विंग कमांडर अगरवाल. आस्मान में बिखेरेंगे,